अब आपको ट्विन टावर के मलबे की टॉप एंगल तस्वीर दिखाते हैं। पवन नारा की ये रिपोर्ट आप देखिए।
इस वक्त हम सुपरटेक एमरल्ड कोर्ट की छत पर हैं और यहाँ इस वक्त आपको इस तरह के कण दिखाई देंगे। ये कंक्रीट के वो हिस्से हैं जो उड़ते हुए इस छत पर आए हैं। ये सबसे बड़ा हिस्सा अभी तक हम देख पाए हैं, वरना यहाँ पर आपको धूल और छोटे-छोटे कण आएंगे। ये ब्लास्ट की खूबसूरती है कि इतने छोटे कण ही बाहर आ पाए। एक दिक्कत और हुई, जब बिल्डिंग गिरी तो यहाँ से ये पाइप जो जंगी हुई थी पहले वो क्रैक हो गई, उसको मेंटेन करने के लिए लोग यहाँ आ रहे हैं। और अब आपको हम डिमोलिश हुई बिल्डिंग का टॉप एंगल व्यू दिखाते हैं। ये वो भ्रष्टाचार की ट्विन टावर है जो फिलहाल स्वाहा हो चुकी है और इसको स्वाहा करने के लिए कल तीन ढाई बजे एक ब्लास्ट किया गया। सैंतीस सौ किलो विस्फोट के बाद स्थिति क्या होगी आप देख सकते हैं। और इस तस्वीर के साथ आपको ये समझना आसान हो जाएगा कि ये कितनी खूबसूरती के साथ ब्लास्ट किया गया कि सारा मलबा इस एस्पायर या एस्टर टावर की तरफ से सड़क की तरफ आगे बढ़ा और वहां जाके गिरा। वो जो दो ब्लॉक आप देख रहे हैं वो तीन-तीन मंजिल के वो ब्लॉक हैं जिन पर विस्फोटक नहीं लगाए गए थे और वो ब्लॉक एटीएस की तरफ जाकर गिरे हैं, जिसकी वजह से एटीएस टावर की दीवार थोड़ी सी टूट गई है, लगभग आठ से दस फीट दीवार। उसको बनवाने की जिम्मेदारी एडिफिक इंजीनियरिंग ने ली है, लेकिन उसको बनाने में अभी वक्त लगेगा क्योंकि इन बड़े तीन हिस्सों को, तीन-तीन मंजिल के हिस्सों को तोड़ना बाकी है। तोड़ने के लिए यहां पर बड़ी-बड़ी एक्सकेवेटर मशीन्स पहुंच गई हैं, यानी अब इस बिल्डिंग के हिस्सों को छानने के लिए हैमर एक्सकेवेटर्स का इस्तेमाल किया जाएगा जो यहां मौके पर पहुंचे हुए हैं। नीचे अगर आप देखेंगे तो ये एडिफिक इंजीनियरिंग के इंजीनियर हैं जिन्होंने यहां लाल कैप पहनी हुई है, ये यहां मौजूद हैं। ये अभी फिलहाल मुआयना कर रहे हैं कि इस सक्सेस को आप कैसे आंकते हैं और उसी तरीके से वो पूरी काम यहां कर रहे हैं। यानी जो यहां हमें बीस फीट गहरा दिखाई दे रहा था वो मलबे की वजह से सिर्फ दस फीट का रह गया है और यहां पर स्थिति है। अगर आप देखेंगे तो पीछे पर्दे हटाने का काम शुरू कर दिया गया है। अब से कुछ देर बाद आपको ये व्हाइट शीट जो यहां पर लगाई गई है वो हटी हुई नजर आएगी, यानी आज शाम तक ये सब नीचे हट जाएगा। रेजिडेंट्स वापस आना शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी भी बहुत से रेजिडेंट्स ऐसे हैं जो वापस नहीं आए हैं। धूल, धुएं और गुब्बार के पूरी तरह से शांत होने का इंतजार कर रहे हैं। कैमरामैन दिनेश दिवांगन के साथ पवन नारा, इंडिया टीवी।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।